Hello everyone, welcome to the study with Mayank. मैं हूं आपका मयंक। हम लोगों की यहां पर क्लास 12 की NCERT fine arts की किताब चल रही है। आज आपका इसी क्रम में चैप्टर नंबर 7 है। यहाँ पर हम लोग आधुनिक भारतीय कला के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। देखते हैं हमें क्या क्या डिस्कस करना है यहाँ पर। आज के अध्याय में हम लोग भारतीय कला में आधुनिकता का परिचय, यानी यहाँ पर ये जानेंगे कि अंग्रेजों के आगमन के बाद भारतीय कला में क्या क्या परिवर्तन आए हैं, वो सब चीज़ें जानेंगे। देखिए, जैसा कि आप लोग जानते हैं, अंग्रेज जब भारत में आए हैं तो भारत में आने पर उनका जो नज़रिया था भारतीयों के प्रति वो बहुत ज़्यादा निगेटिव था। उनका मानना ये था कि भारतीय जो हैं किसी भी मामले में यूरोपियों से बेहतर नहीं हैं, यानी भारतीय जो हैं यूरोपियों की तुलना में काफ़ी ज़्यादा निकृष्ट हैं, चाहे वो कला के मामले में हो, शिक्षा के मामले में हो, यानी कोई भी मामला हो उसमें उन्होंने उन्हें केवल निगेटिव ही देखा, केवल और केवल उन्हें निकृष्ट ही माना। तो यहाँ पर अंग्रेजों को भी यही लगता था कि कला के बारे में या फिर जो कला का परिचय है इसको लेकर भारतीयों में बहुत ज़्यादा चेतना नहीं है, भारतीय लोग इसके बारे में बहुत ज़्यादा जानते नहीं हैं, तो कहीं ना कहीं हमें इन्हें सिखाना चाहिए। तो 19वीं शताब्दी के मध्य और उत्तरार्ध में भारत के जो प्रमुख शहर हैं उनमें अनेक कला विद्यालयों की स्थापना इसी उद्देश्य के साथ की गई ताकि भारतीयों को एकेडमिक स्तर पर कला की शिक्षा दी जा सके। तो इन स्थानों में लाहौर, कलकत्ता, बॉम्बे और मद्रास ये वो स्थान हैं, यहाँ पर कला विद्यालयों की स्थापना की गई। और इन कला विद्यालयों में अकादमिक यानी एकेडमिक लेवल पर और प्रगतिवादी कला को बढ़ावा दिया गया, जिसने विक्टोरियन प्रवृत्ति को प्रतिबिंबित किया। और देखिए, उस समय की ये डिमांड भी थी, उस समय जो भी चित्र वगैरह बनाए जाते थे वो खास करके उद्देश्य उनका यही होता था कि उनको यूरोप के मार्केट में बेचा जा सके। तो खास करके यहाँ पे जो चित्र बनाए गए हैं वो विक्टोरियन प्रवृत्ति के चित्र बनाए गए हैं। हालांकि कुछ लोग ऐसे भी थे जो कि राष्ट्रवादी कला की पैरवी कर रहे थे। उनका मानना यह था कि राष्ट्रवादी जो कला है उसको बढ़ावा मिलना चाहिए। तो बंगाल स्कूल ऑफ आर्ट की स्थापना इसी उद्देश्य के साथ की गई थी ताकि जो राष्ट्रवादी कला है वो भी विकसित हो। तो बंगाल स्कूल ऑफ आर्ट का विकास अवनींद्रनाथ टैगोर और E.B. Havell ने किया था। भारत का प्रथम राष्ट्रवादी कला विद्यालय कला भवन 1919 में शांति निकेतन में नव स्थापित विश्व भारती विद्यालय में स्थापित किया गया था। और जैसा कि आप लोग जानते हैं, इसकी जो कल्पना थी किसने रखी थी, इसकी जो इमेजिनेशन थी वो रविन्द्रनाथ टैगोर ने की थी। तो उन्हीं के इमेजिनेशन के आधार पर इसकी स्थापना भी की गई थी और इसकी स्थापना 1919 में की गई है। इसके अलावा जैसा कि आप लोग जानते हैं, जर्मनी की जो बाहोस कला प्रदर्शनी थी उसने भी कलकत्ता का दौरा किया था। कलकत्ता में प्रदर्शनी लगाई गई थी। तो उस प्रदर्शनी की वजह से गगनेंद्रनाथ और वहाँ पर तमाम जो अन्य लोग थे, अन्य जो नए नए चित्रकार थे, वो भी उससे प्रभावित हुए हैं। तो ऐसे करके भारतीय चित्रकार जो हैं वो घनवाद और अभिव्यंजनावाद जैसी अंतर्राष्ट्रीय कला के बारे में परिचित हुए हैं। देखिए, घनवाद का मतलब आप जानते हैं कि किसी आकृति को एक कोण से ना दिखाकर डिफरेंट डिफरेंट कोण से उसमें दिखाना, उसको घनवाद कहते हैं। अभिव्यंजनावाद का मतलब ये होता है कि किसी चित्रकारी के माध्यम से अपने तीव्र भाव या संवेगों की अभिव्यक्ति की जाए उसको अभिव्यंजनावाद कहा जाता है। यानी कोई चित्रकार जो है किसी चित्र के माध्यम से तीव्र भाव या अपने जो तीव्र संवेग हैं उनको अगर प्रदर्शित करता है उसको अभिव्यंजनावाद शैली माना जाता है। इसके अलावा देखिए रविन्द्रनाथ टैगोर की यहाँ बात की गई है। रविन्द्रनाथ टैगोर अपनी कविताओं को लिखते समय अक्सर डूडल यानी कि बिना सोचे समझे किया गया रेखांकन बनाते थे। जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, यहाँ पर रविन्द्रनाथ टैगोर का एक डूडल यहाँ पर दिखाया गया है। इनमें से कुछ मानव चेहरे और कुछ भूदृश्य उनकी कविताओं के साथ मनोरम रूप में दिखाई पड़ते थे। उनका जो पैलेट था वो काले, पीले, गेरू, लाल और भूरे रंगों तक ही सीमित था। हालांकि रविन्द्रनाथ टैगोर का जो दृश्य संसार था ये अजंता भित्तिचित्रों के साथ मुगल और पहाड़ी लघु चित्रों से प्रभावित था। लेकिन यहाँ पर एक बात ध्यान देने वाली बात यह है कि यहाँ पर जो कलकत्ता का जो आर्ट स्कूल है उससे इनका जो चित्रकारी का जो परिदृश्य था थोड़ा सा डिफर था। यानी इन्होंने अपनी जो चित्रकारी की जो प्रेरणा है वो खास करके प्राचीन भारत की जो चित्रकारी की जो परंपराएं थी उनसे ली थी। नंदलाल बोस की बात यहाँ की गई है तो नंदलाल बोस जो है सन 1921-22 में ललित कला संस्थान कला भवन में शामिल हुए हैं। विनोद बिहारी मुखर्जी और राम किंकर बैज नंदलाल बोस के सबसे रचनात्मक छात्रों में से एक माने जाते हैं। जैसा कि आप लोग जानते हैं शांति निकेतन जो है, शांति निकेतन की स्थापना कलकत्ता से दूर ग्रामीण परिवेश में की गई थी ताकि छात्र जो हैं वहाँ के परिवेश से भी सीख सकें। तो शांति निकेतन के बाहरी क्षेत्रों में संथाल जनजातियों की एक बड़ी आबादी निवास करती थी और ये जो कलाकार हैं ये अक्सर उन्हें चित्रित किया करते थे और उनकी मूर्तियां भी बनाते थे। रामायण और महाभारत जैसे प्रसिद्ध महाकाव्यों पर आधारित चित्र बनाने के अतिरिक्त विनोद बिहारी मुखर्जी को मध्यकालीन संतों के जीवन ने भी आकर्षित किया है। यानी कि विनोद बिहारी मुखर्जी ने न केवल प्राचीन महाकाव्यों पर चित्र बनाए हैं बल्कि जो मध्यकालीन संत हैं उनके जीवन पर भी चित्र बनाए हैं। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, यहाँ पर मध्यकालीन संतों के जीवन पर एक चित्र है जिसको विनोद बिहारी मुखर्जी ने बनाया है। शांति निकेतन में हिंदी भवन की दीवारों पर उन्होंने मध्यकालीन संत नामक एक भित्ति चित्र बनाया है। यानी यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि यहाँ पर लघु चित्रों के अलावा इन्होंने भित्ति चित्र भी बनाए हैं। लघु चित्र और भित्ति चित्र में अंतर होता है। देखिए भित्ति चित्र किसी दीवार पर या किसी सतह पर बनाए जाते हैं, किसी ठोस सतह पर बनाए जाते हैं, जबकि जो लघु चित्र होते हैं पांडुलिपि या कागज की सरफेस पर बनाए जाते हैं। यहाँ पर रामकिंकर बैज की बात की गई है। देखिए रामकिंकर बैज एक ऐसे कलाकार थे जिन्हें प्रकृति से खास कर लगाव था, प्रकृति से इनका बहुत ज़्यादा प्रेम था। उनकी मूर्तिकला और चित्रकला में उनके दैनिक जीवन के अनुभवों को स्पष्टता से हम लोग देख सकते हैं। उनकी शैली डीपी राय चौधरी जैसे पूर्ववर्ती मूर्तिकार के विपरीत थी, जिन्होंने श्रमिकों के उत्तम श्रम की विजय यानी ट्रायम्फ ऑफ लेबर के निर्माण के लिए अकादमिक यथार्थवाद का प्रयोग किया था। यहाँ पर एक व्यक्ति हैं, ये भी चित्रकार और मूर्तिकार दोनों, ये मूर्तिकार हैं, तो ये इनका नाम है डीपी राय चौधरी। तो डीपी राय चौधरी ने जो है ट्रायम्फ ऑफ लेबर नामक एक स्टैचू बनाया है, जिसके बारे में हम चैप्टर के अंत में देखेंगे।
देखिए, जैमिनी रॉय के बारे में हम पहले अध्याय में पढ़ चुके हैं। जैमिनी रॉय ने कलकत्ता के सरकारी स्कूल ऑफ आर्ट में प्रशिक्षण प्राप्त किया था। हालांकि यहाँ के अकादमी प्रशिक्षण को उन्होंने अस्वीकार कर दिया और ये निकल पड़े हैं ग्रामीण परिवेश की ओर। तो इन्होंने जो है लोक जो परंपराएं हैं, लोक परंपरा या ग्रामीण परंपरा, उसके माध्यम से अपनी कला का विस्तार किया है। अपनी कला में इन्होंने ग्रामीण परिवेश को प्रस्तुत किया है। तो यहाँ पर वही चीज़ बताई गई है कि रॉय ने भी सरल और शुद्ध रंगों का प्रयोग किया और गांव के कलाकारों की तरह उन्होंने वनस्पतियों और खनिजों से अपने रंग बनाए। एक नाम यहाँ पर और आता है, ये नाम है अमृता शेरगिल का। देखिए, अमृता शेरगिल के बारे में यहाँ बताया गया है। देखिए, इनकी उम्र तो काफ़ी ज़्यादा नहीं थी, इनका देहांत बहुत जल्दी ही हो गया, जैसा कि यहाँ देख पा रहे हैं 1913 से लेकर 41 के बीच में। ये अर्ध हंगेरियन और अर्ध भारतीय हैं और ये एक अद्वितीय महिला कलाकार के रूप में उभरकर सामने आई। दूसरे कलाकारों के विपरीत उन्होंने पेरिस में प्रशिक्षण प्राप्त किया था, अतः उन्हें प्रभाववाद और उत्तर प्रभाववाद जैसे आधुनिक यूरोपीय कला रुझानों का प्रत्यक्ष अनुभव था। यानी कहने का मतलब यह है कि एक प्रभाववाद की एक परंपरा थी जो कि यूरोप में प्रचलित थी, तो उन्हें उसका अच्छा खासा एक्सपीरियंस था, क्योंकि उन्होंने जो भी प्रशिक्षण प्राप्त किया था वो पेरिस से प्राप्त किया था। अमृता शेरगिल ने आधुनिक यूरोपीय कला के साथ भारतीय कला की लघु और भित्ति चित्र परंपरा को जो है आत्मसात किया है। यानी इन्होंने जो आधुनिक यूरोपीय कला है उसके साथ भारत की जो लघु चित्रकारी परंपरा है, भारत की जो भित्ति चित्रकारी परंपरा है, इसको भी मर्ज कर दिया है और ऐसे करके एक नवीन कला शैली को उन्होंने जन्म दिया है। भारत में आधुनिक विचारधारा और राजनीतिक कला। देखिए, अमृता शेरगिल की मृत्यु के बाद भी, जैसा कि आप लोग जानते हैं, अमृता शेरगिल की मृत्यु 1941 में हुई थी और उस समय भी देश आज़ाद नहीं हुआ था, यानी देश जो है अंग्रेजों के अधीन ही था। और उसी समय 1941 में एक बड़ी भीषण घटना घटित हुई है और यह है बंगाल का अकाल। तो इन घटनाओं की वजह से जो भी चित्रकार हैं उन चित्रकारों पर इन समकालीन घटनाओं का असर पड़ा है और इन चित्रकारों ने अपनी पेंटिंग के माध्यम से इन विचारों की अभिव्यक्ति भी की है ताकि ब्रिटिश सरकार का विरोध दर्शा सकें। तो मूर्तिकार प्रदोष दास गुप्ता के नेतृत्व में 1941 में कुछ युवा कलाकारों ने कलकत्ता समूह का गठन किया है, जिसमें निरोध मजूमदार, परितोष सेन, गोपाल घोष और रथिन मोइत्रा इसमें शामिल थे। अब देखिए, इन कलाकारों की बात क्या है, इन कलाकारों को जो बंगाल स्कूल ऑफ आर्ट जो थी, यानी जो कि राष्ट्रवादी कला मानी जाती थी, वो पसंद नहीं थी। इनका मानना यह था क्योंकि ये जो बंगाल स्कूल ऑफ आर्ट वाली शैली है काफ़ी ज़्यादा भावुक थी और अतीत में भी अधिक रुचि रखती थी। इनका मानना यह था कि बंगाल स्कूल ऑफ आर्ट जो है ये पूरी तरह से अतीत पर निर्भर है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि वो पूरी तरह से उन्होंने अतीत के जो तत्व हैं, चाहे वो मध्यकाल के तत्व हों, अजंता एलोरा गुफाओं में जो चित्रकारी हो, उनके तत्वों को अडॉप्ट करके उस कला को आगे बढ़ाया था। तो इनका मानना यह था कि काफ़ी ज़्यादा पुरानी कला है, काफ़ी ज़्यादा भावुक कला है। अब जो है, अब की जो चित्रकारियाँ बनाई जाएँ वो मॉडर्न टाइम की यानी कि समकालीन समय की साक्षी हों। तो ये चाहते थे कि उनके चित्र और मूर्तियाँ अपने समय के साक्षी हों, यानी वर्तमान के साक्षी हों।
दक्षिण भारत के मूर्तिकार PB Janakiram से उनकी तुलना की जा सकती है, जिन्होंने रचनात्मक तरीके से धातु की चादरों पर काम किया। देखिए, धातु की चादरों की मदद से चित्र को चित्रित करने की जो विधि है उसको एचिंग कहा जाता है और उसके बारे में हम आगे देखेंगे। अब देखिए, ये वही समय था जिस समय, जैसा कि मैंने बताया था, 1943 में एक भयंकर अकाल पड़ा था और अकाल की वजह से जो लोग थे पलायन कर रहे थे। और इसी समय में जो मार्क्सवाद है, यानी कि कार्ल मार्क्स के जो विचार हैं, वो भी भारत में पनपने लगे थे। तो कई युवा चित्रकार भी जो है कार्ल मार्क्स के विचारों से प्रभावित हुए हैं और कार्ल मार्क्स के जो विचार हैं उन विचारों में क्या है, एक वर्ग संघर्ष दिखाया गया है, यानी कि असमानता को लेकर काफी ज्यादा चर्चा की गई है। तो गांव और शहरों में अपने आसपास की गरीबी और लोगों की दुर्दशा को देखकर कलकत्ता में कई युवा कलाकार समाजवाद और विशेष रूप से मार्क्सवाद की जो विचारधारा है उसकी ओर आकर्षित हुए हैं। चित्र प्रसाद और सोमनाथ होरे जैसे भारत के दो सबसे प्रमुख राजनीतिक कलाकारों ने इन सामाजिक सरोकारों को व्यक्त करने के लिए एक मजबूत माध्यम के रूप में प्रिंट मेकिंग मतलब कलाकृति की कई प्रतिकृतियों का निर्माण इसमें किया जा सकता है, ये एक ऐसी विधा है। तो इन्होंने प्रिंट मेकिंग की जो विधा है इसको अपनाया है और अपने चित्रों को चित्रित किया है। चित्र प्रसाद की नक्काशी, यानी नक्काशी को एचिंग कहा जाता है और नक्काशी जो है किसी जो धातु की प्लेट है उसकी मदद से की जाती है। तो चित्र प्रसाद की नक्काशी लीनोकट यानी मुद्रण और शिला मुद्रण में गरीबों की विकट परिस्थितियों को दिखाया गया है। जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, ये चित्र जो है सोमनाथ होरे ने बनाया था। Progressive artist group of Bombay और बहुमुखी भारतीय कला। अब देखिए यहाँ पर कंपेयर आप देखेंगे, यहाँ पर जो बंगाल की कला है और यहाँ पर कुछ लोग बॉम्बे में जो उन्होंने कला ग्रुप की स्थापना की है उनमें अंतर देखेंगे, उनके विचारों में आप लोग अंतर देखेंगे। तो बॉम्बे में कलाकारों के एक समूह ने 1946 में the progressive नामक एक समूह का गठन किया है। फ्रांसिस न्यूटन सूजा इसके मुख्य नेता थे, जिसमें MF. Hussain, K.H. Ara, S.A. Bakre, H.A. Gade और S.H. रजा इसमें शामिल थे। जो यहाँ पर फ्रांसिस न्यूटन सूजा हैं, ये कला स्कूलों में व्याप्त परंपराओं पर प्रश्न उठाना चाहते थे। इनका मानना यही था कि जो कला की जो परंपरा है वो आधुनिक बने, मॉडर्न बने, ना कि प्राचीन समय पर ही पूरी तरह से डिपेंड रहे। इनका ऐसा मानना था। उनके प्रयोगात्मक कार्य मुख्य रूप से महिलाओं पर केंद्रित थे, जिन्हें उन्होंने नग्न रूप में चित्रित किया है। इन्होंने जो महिलाओं की जो आकृतियां थी उनको बढ़ा चढ़ाकर और ज्यादा सौंदर्य के साथ उन्हें प्रस्तुत किया है। यानी इन्होंने जो है प्राचीन परंपराओं को छोड़कर जो नवीन आधुनिक परंपराएं उनको अडॉप्ट करके अपने चित्र को और ज्यादा सौंदर्यात्मक रूप से प्रस्तुत किया है। दूसरी ओर MF Hussain की बात की है तो MF Hussain जो है ये चित्रकला की आधुनिक शैली को भारतीय संदर्भ में समझने योग्य बनाना चाहते थे। उन्होंने पश्चिमी अव्यंजनावादी तूलिकाघात, यानी कि जो पश्चिम का अव्यंजनावादी का मतलब क्या है, तीव्र संवेगों की अभिव्यक्ति, तीव्र मनोभावों की अभिव्यक्ति करने की जो परंपरा थी उसको अपने ब्रश के प्रयोग से चमकदार भारतीय रंगों के साथ मर्ज किया है और अपने चित्रों को चित्रित किया है।
MF Husain ने न केवल भारतीय पौराणिक कथाओं और धार्मिक स्रोतों ने बल्कि लोक चित्रों, ग्राम शिल्प और यहाँ तक कि जो लोक खिलौनों की शैली है उनसे भी ये आकर्षित हुए हैं। तो यहाँ पे बताया गया कि MF Husain ने अपने जो विषय हैं वो कहाँ कहाँ से उठाए हैं वो बताए गए हैं, चाहे वो भारतीय पौराणिक कथाएं हों या फिर धार्मिक स्रोत हों, लघु चित्रकारी की परंपराएं हों या फिर जो ग्रामीण परिवेश की जो चित्रकारी की परंपराएं उनसे भी इन्होंने प्रेरणा ली है। अमूर्तन एक नई अवधारणा। देखिए, पहले तो जान लेते हैं कि मूर्त और अमूर्त में मतलब क्या है। मूर्त का मतलब होता है कि जो हम अपनी आंखों से देख रहे हैं, जो प्रत्यक्ष है, सामने है। अमूर्त का मतलब क्या है कि एक इमेजिनेशन है, कल्पना है, उसे हमने देखा नहीं है कि कैसा है। जैसे ईश्वर है, ईश्वर का क्या आकार है, क्या रंग रूप है, हमें नहीं पता है। अपने अपने मनोभाव के अकॉर्डिंग हम उनकी एक छवि क्रिएट कर लेते हैं, तो इसे अमूर्त बोला जाएगा। मूर्त का मतलब क्या है कि आपने किसी बिल्डिंग को देखा और उस बिल्डिंग को हूबहू अपने कैनवास पे चित्रित कर दिया, तो इसको मूर्त बोला जाएगा। तो यहाँ पर अब एक नई अवधारणा निकल कर आई है, इसको अमूर्तन कहा जाता है। तो हुसैन की बात यहाँ पे की गई है, MF Husain. तो हुसैन काफी हद तक आकृतिमूलक कलाकार बने रहे। आकृतिमूलक का मतलब क्या है? किसी आकृति से प्रेरणा लेकर चित्र बनाने के कलाकार ये बने रहे हैं। जबकि SH रजा अमूर्तन यानी एब्स्ट्रैक्शन में की दिशा में अग्रसर हुए हैं। भूदृश्य यानी लैंडस्केप इस कलाकार का पसंदीदा विषय था। यानी यहाँ पर SH रजा की बात हो रही है तो SH रजा के जो फेमस विषय थे उसमें भूदृश्य था, लैंडस्केप था। इनके रंग चटक से लेकर कोमल और एक वर्णी यानी मोनोक्रोम थे। मोनोक्रोम का मतलब क्या होता है? एक ही कलर के अलग अलग रूप। जैसे लाल रंग है तो लाल रंग में ही गहरा लाल होगा, फिर हल्का लाल होगा, ऐसे करके एक ही कलर के अलग अलग जो रूप होते हैं उनको एक वर्णी कलर कहा जाता है, एक वर्णी या मोनोक्रोम कलर कहा जाता है। उनके कुछ चित्र पुराने मंडल और यंत्र के डिजाइनों से प्रभावित हैं। यहाँ तक कि उन्होंने भारतीय दर्शन की जो एकात्मकता के प्रतीक बिंदु का है उसका भी प्रयोग किया है, यानी कि जो भारतीय दर्शन का जो एकात्मक प्रतीक बिंदु है उसको भी इन्होंने अपने चित्रों में चित्रित किया है। बाद में गायतोंडे ने भी अमूर्तन का अनुसरण किया, जबकि के के हेब्बार, एस चावड़ा, अकबर पदमसी, तैयब मेहता, कृष्ण खन्ना अमूर्त और आकृतिमूलक कला के बीच में ही घूमते रहे हैं। यानी यहाँ पर कुछ कुछ लोग ऐसे हैं जो पूरी तरह से अमूर्तन कला का इन्होंने अनुसरण किया है, जबकि कुछ लोग ऐसे हैं जिन्होंने अमूर्त और आकृतिमूलक के बीच में चित्रकारी बनाई, चित्र बनाए हैं। तो यहाँ पर वही उनके नाम बताए गए हैं, जैसे के के हेब्बार हैं, एस चावड़ा हैं, अकबर पदमसी हैं, तैयब मेहता, कृष्ण खन्ना। ये अमूर्त और आकृतिमूलक इन दोनों को मर्ज करके चित्र बनाते थे। कुछ मूर्तिकारों जैसे पिलो पोचखानवाला और कृष्ण रेड्डी जैसे प्रिंट मेकर्स के लिए अमूर्तन काफी ज्यादा महत्वपूर्ण था। चित्रकला, छापाकला या मूर्तिकला में 1960 और 1970 के दशक में कई कलाकारों के लिए अमूर्तन विशेष लोकप्रिय था। जैसे यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, यहाँ पर एक पेंटिंग अमूर्तन पर आधारित है, यानी इसमें क्या है, इसमें ज्यामितीय आकृतियों का प्रयोग किया गया है और ज्यामितीय आकृतियों में अपनी कल्पना से यहाँ पर एक आकृति चित्रित की गई है।
दक्षिण भारत में KCS Panikkar ने मद्रास के पास एक कलाकार गांव चोलमंडलम की स्थापना की थी और ये भी अमूर्तन में काफ़ी ज़्यादा अग्रणी थे। यानी KCS Panikkar के बारे में बताया गया कि ये भी अमूर्तन में काफ़ी ज़्यादा अग्रणी थे। अमरनाथ सहगल जैसे मूर्तिकारों ने अमूर्त और मूर्त के बीच संतुलन पर आघात किया और तार के उपयोग से क्राइज अनहर्ड की तरह ही शानदार मूर्ति बनाई है। मृणालिनी मुखर्जी की रचनाएं अमूर्तन की ओर अधिक झुकी हुई दिखाई देती हैं। मृणालिनी मुखर्जी ने सुतली के रेशों जैसे अभिनव माध्यम से वनश्री नामक एक कृति का निर्माण भी किया था। इसके बारे में हम आगे देखेंगे। 1960 के दशक में दिल्ली में बीरेन डे और GR संतोष और KCS Panikkar ने स्वयं की कला में एक भारतीय पहचान स्थापित करने की दिशा में कदम बढ़ाए हैं। देखिए, चित्रकारों का भी लगने लगा है कि हम लोग जो चित्रकारी की जो परंपरा है वो कहीं ना कहीं यूरोप से एडॉप्ट कर रहे हैं, यानी कि जो पाश्चात्य कला शैली है उसको भारतीय कला में बहुत ज़्यादा एडॉप्ट कर रहे हैं। तो इनका मानना ये था कि जो आधुनिक कला है वो पूरी तरह से भारतीय कला हो, आधुनिक कला में पूरी तरह से भारतीय कला के तत्व हों, ऐसा ना लगे कि हमने यूरोप से कॉपी किया है। तो इसी उद्देश्य से यहाँ पर इन्होंने एक संस्थान स्थापित किया है। यह शैली पहले पश्चिम और बाद में भारत में सफल हुई। इसे नवतांत्रिक कला के रूप में जाना जाने लगा। हालांकि ये शैली जो थी ये भी यूरोप से स्टार्ट हुई थी, लेकिन बाद में भारत में भी ये सफल हुई है और इसे नवतांत्रिक कला के रूप में देखा गया है। नवतांत्रिक क्यों कहा गया है? क्योंकि इसमें योग और ध्यान यंत्रों की तरह ज्यामितीय आकृतियों का प्रयोग किया गया था, इसी वजह से इसको नवतांत्रिक कहा गया है। पश्चिम में हिप्पी आंदोलन के उत्कर्ष के समय यह काफी ज्यादा फेमस हुई है। देखिए, हिप्पी एक मूवमेंट था, हिप्पी एक आंदोलन था। जिस समय अमेरिका वियतनाम में युद्ध लड़ रहा था उसी समय हिप्पी आंदोलन काफी ज्यादा चर्चा में आया है। हिप्पी का मतलब क्या होता है? ऐसे लोग जिनका घर बार नहीं है, एकदम घुमक्कड़ी टाइप की लाइफ है और अपनी लाइफ में भाई गा रहे हैं, नाच रहे हैं, उस तरह की जो लाइफ स्टाइल थी वो हिप्पी लाइफ स्टाइल बोली जाती है। तो जब वियतनाम बार चल रहा था उसी समय हिप्पी मूवमेंट भी काफी ज्यादा अमेरिका में चला था। GR संतोष ने पुरुष और महिला ऊर्जा के लौकिक संयोग का चित्रण किया, जो हमें तांत्रिक दर्शन के पुरुष और प्रकृति का स्मरण दिलाते हैं। दूसरी ओर KCS Panikkar ने अपने क्षेत्र में प्रचलित आरेखों, लिपियों और चित्रलेखों का उपयोग किया है। इसी अर्थ में संकलनवाद, जिसमें कई स्रोतों से कलाकारों ने विचारों को संग्रहित किया, अनेक भारतीय आधुनिकतावादियों की एक महत्वपूर्ण विशेषता ये बन गई है। संकलनवाद का मतलब क्या है कि हमने बहुत सारी शैलियों के तत्वों को अडॉप्ट किया है, तो इस प्रकार के जो चित्र होते हैं उनको संकलनवादी चित्र कहा जाता है। तो संकलनवाद की जो विचारधारा है वो उस समय के कई जो आधुनिक चित्रकार हैं उनकी एक विशेषता बन गई है। इनमें राजकुमार, सतीश गुजराल, ए रामचंद्रन और मीरा मुखर्जी जैसे कुछ नाम उल्लेखनीय हैं। सन 1963 में जे स्वामीनाथन के नेतृत्व में एक अन्य समूह गठित हुआ जिसका नाम समूह 1890 था। इसने एक घोषणा पत्र भी प्रकाशित किया है जिसमें इसने ये दावा किया है कि वो कलाकार जो है, उनके जो कलाकार हैं वो किसी भी विचारधारा से पूरी तरह से मुक्त हैं, नहीं किसी भी विचारधारा, एक विचारधारा के समर्थक नहीं है, मुक्त हैं। लेकिन ऐसा होता नहीं है, कलाकार भी कहीं ना कहीं से प्रेरणा जरूर लेता है।
किसी भी पूर्व निर्धारित योजना के बजाय उन्होंने चित्र में प्रयोग की जाने वाली सामग्रियों को एक नए रूप में अपनाया है। उन्होंने एक नई कलात्मक भाषा के रूप में अपने चित्रों में अंकित खुरदुरी बनावट और सतह के महत्व के बारे में लिखा। तो जो यहाँ पर जो कलाकारों का समूह स्थापित किया गया था इसमें गुलाम मोहम्मद शेख, ज्योति भट्ट, आम्बादास, जयराम पटेल और मूर्तिकार राघव कनेरिया और हिम्मत शाह जैसे कलाकार इसमें शामिल थे। आधुनिक भारतीय कला का विश्लेषण, यानी जो आधुनिक भारतीय कला है इसका यहाँ पे विश्लेषण किया गया है कि आधुनिक भारतीय कला कैसे इसका विकास हुआ, कैसे पनपी। जैसा कि आप लोग जानते हैं, आधुनिक भारतीय कला को आधुनिक बनाने का जो श्रेय है कहीं ना कहीं औपनिवेशिक शासन को ही जाता है, क्योंकि भारत में उपनिवेश स्थापित होने के बाद ही जो आधुनिक भारतीय कला की जो परंपरा है वो स्टार्ट हुई है। क्योंकि हमारे भारत में पहले यथार्थवाद या फिर जो तैलीय रंगों का जो प्रयोग है वो हमारे यहाँ नहीं होता था। ये सब जो प्रयोग हैं अंग्रेजी शासन के स्थापित होने के बाद ही हमारे यहाँ हुए हैं। तो एक कला आंदोलन के रूप में आधुनिकतावाद भारत में तब आया जब यह एक ब्रिटिश उपनिवेशवाद के रूप में यहाँ पर स्थापित हुआ। पश्चिम में, विशेष रूप से यूरोप में, आधुनिक कला तब सामने आई जब कला अकादमियों के शास्त्रीय यथार्थवाद को अस्वीकृत किया जाने लगा और इन आधुनिक कलाकारों ने स्वयं को आवागार्ड परंपरा से आधुनिकता के परिवर्तित रूप में देखा। देखिए, आवागार्ड जो है एक फ्रांसीसी भाषा का शब्द है जिसका प्रयोग उन नवाचारी कलाओं के लिए प्रयुक्त होता है जो वर्तमान में स्थापित सौंदर्यात्मक मूल्यों, प्रतिमानों और राजनीतिक सिद्धांतों को स्वीकार नहीं करती हैं। यानी कि आवागार्ड शब्द एक फ्रांसीसी शब्द है, इसका मतलब ये होता है कि ऐसी कला जो कि प्रचलित सौंदर्यात्मक मूल्य, प्रचलित प्रतिमान या फिर जो प्रचलित सिद्धांत है उनको नकार कर अपने खुद के सिद्धांत गढ़े, उसको आवागार्ड कहा जाता है। इसके अलावा जैसा कि आप लोग जानते हैं, ब्रिटेन में औद्योगिक क्रांति हुई, तो औद्योगिक क्रांति होने से भी चित्रकारी की जो परंपरा है उसमें परिवर्तन देखने को मिलता है। औद्योगिक क्रांति से पहले के जो चित्र बनाए जाते थे उनमें खास करके चर्च, महल ये सब रखे जाते, इन सबको अलंकृत किया जाता था। लेकिन जब औद्योगिक क्रांति हो गई है तो औद्योगिक क्रांति के बाद, जैसा कि आप लोग जानते हैं, औद्योगिक क्रांति के बाद समाज में परिवर्तन आया है। अब समाज का स्थान जो मजदूरों के अलावा जो व्यापारी वर्ग है उसने ले लिया है। तो अब आप देखेंगे कि यहाँ के चित्रों में रेस्टोरेंट वगैरह दर्शाए गए हैं। तो कैफे और रेस्तरां कलाकारों, लेखकों, फिल्म निर्माताओं और कवियों के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण स्थान अब बन गए हैं। भारत में FN सूजा और जे स्वामीनाथन जैसे कलाकारों ने कला संस्थानों के खिलाफ विद्रोह किया है और उन्होंने स्वयं को इन पश्चिमी कलाकारों के लिए साथ संबद्ध किया है। देखिए, कुछ लोग हमारे भारत में भी ऐसे हैं, कुछ चित्रकार हमारे यहाँ ऐसे थे जो कि भारतीय जो परंपरा थी, जो कि पूरी तरह से राष्ट्रवादी परंपरा थी, उसके विरोधी थे। उनका मानना यह था कि कला को आधुनिक होना चाहिए और आधुनिक होने के लिए अगर यूरोपीय शैली को अपनाना पड़े तो उसमें कोई बुराई नहीं है। तो इसी क्रम में FN सूजा और जे स्वामीनाथन ये ऐसे ही व्यक्ति हैं जिन्होंने पश्चिम का समर्थन किया है। कला में स्वदेशी जैसे विचारों को 19वीं शताब्दी के अंत और 20वीं शताब्दी के आरंभ में आनंद कुमार स्वामी जैसे कला का इतिहासकारों ने बढ़ावा दिया है और ये वही समय है जिस समय राष्ट्रवादी स्कूल की स्थापना भी की गई है।
नवीन कलाकृतियां और 1980 के दशक की आधुनिक कला। देखिए, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं 1970 के दशक तक आते आते समाज में परिवर्तन होना स्टार्ट हो गया था। खास करके आप देखेंगे 1965 का जो भारत पाकिस्तान युद्ध है, 1971 का भारत पाकिस्तान 1965-71 का जो भारत पाकिस्तान युद्ध हुआ है, उसके बाद भी समाज में फिर से परिवर्तन होना स्टार्ट हुआ है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कलाकारों को भी अब नए नए विषय मिलना स्टार्ट हो गए हैं। तो सन 1970 के दशक से कई कलाकारों ने आकृतियों और कहानियों की ओर बढ़ना स्टार्ट कर दिया है। बड़ौदा में के.जी. सुब्रमण्यम, गुलाम मोहम्मद शेख और भूपेन खक्कर ने अपने चित्रों में कहानी को वर्णनात्मक रूप में चित्रित करना स्टार्ट कर दिया है। पश्चिम बंगाल में जोगन चौधरी, विकास भट्टाचार्य, गणेश पाइन ने भी उन सामाजिक समस्याओं को चित्रित किया है जिन्होंने उन्हें विचलित किया था। यानी उस समय की सामाजिक समस्याएं क्या थी? एक तो पलायन हो रहा था, यानी जो बांग्लादेश के जो प्रवासी हैं भारत में आ रहे थे, युद्ध के संघर्ष की वजह से भारत की जो अर्थव्यवस्था थी वो डगमगा गई थी, तो कई सारे संघर्ष देखने को मिल रहे थे। तो उन्होंने उस समय की जो समकालीन समस्याएं हैं उन पर ध्यान केंद्रित किया है। खास करके महिला शिक्षा की समस्या हो, महिला सुरक्षा की समस्या हो, इन सब समस्याओं पर ध्यान केंद्रित किया है। मानव और जानवरों की आकृतियों का प्रयोग ज्योति भट्ट यानी देवी, लक्ष्मा गौड़, मैन वुमेन ट्री यानी मैन वुमेन मतलब इन्होंने जो चित्र बनाया है उसका नाम लिखा हुआ है मैन वुमेन और एक ट्री का चित्र बनाया है, अनुपम सूद, ऑफ वाल्स जैसे छापकारों की कृतियों में देखे जा सकते हैं। इनमें दुनिया में पुरुषों और महिलाओं के बीच के सामाजिक असमानता के संघर्ष को दिखाने का प्रयास किया गया है। यानी अब जो चित्रकारी हो रही है उसमें स्त्री पुरुष का संघर्ष दिखाया जा रहा है। अब तक तो क्या था, सब कुछ नॉर्मल चल रहा था, स्त्रियों को सहज रूप में घरेलू काम करते हुए दिखाया जाता था, लेकिन अब क्या है, एक प्रतिद्वंदता हो रही है। यानी अब यहाँ पर नारीवाद का चलन बढ़ चुका है। 1970 के दशक तक आते आते जो नारीवादी जो चिंतनकार हैं या नारीवादी समर्थक हैं, उनका मानना यह है कि नारियां भी पुरुषों से कम नहीं हैं। तो यही कारण ये है कि अब चित्रों में जो है पुरुषों और महिलाओं के बीच में एक संघर्ष या सामाजिक असमानता को दर्शाया जाने लगा है। अर्पिता सिंह, नलिनी मालानी, सुधीर पटवर्धन और ऐसे कई कलाकारों ने बड़े शहरों में रहने वाले लोगों के पलायन की ओर ध्यान आकर्षित किया है। गुलाम मोहम्मद शेख ने बड़ौदा के पुराने बाजार की व्यस्त गलियों को चित्रित किया है। इस दौरान उन्होंने सिएना के एक मध्ययुगीन शहर और इटली के लोरेंजेंटी बंधुओं की शैली से भी उन्होंने प्रेरणा प्राप्त की है। के.जी. सुब्रमण्यम ये गुलाम मोहम्मद शेख के शिक्षक थे और ये बड़ौदा स्कूल के संस्थापक सदस्य थे। इन्होंने जो है शांति निकेतन से अध्ययन किया था। यहाँ पर इनके बारे में बताया गया है के.जी. सुब्रमण्यम के बारे में कि ये भित्ति चित्रण या बड़े सार्वजनिक भवनों पर निर्मित कलाओं में रुचि रखते थे, जिसे सभी के द्वारा देखा जा सकता है। इनका मानना यह था कि कला व्यक्तिगत ना होकर सार्वजनिक होनी चाहिए, सभी लोग कला का आस्वादन कर सकें, सभी लोग कला का आनंद उठा सकें।
तो जो यहाँ पर के सुब्रमण्यम है, इन्होंने जो है ये पैरोकारी की है कि जो कला वगैरह है वो सबके लिए पब्लिकली दिखाई जानी चाहिए। वह सैंड कास्टिंग की तकनीक से आकर्षित थे जो स्थानीय राजस्थानी कलाकारों को ज्ञात थी। उनके द्वारा निर्मित अनेक भित्तिचित्रों में से एक प्रसिद्ध कलाकृति कला भवन की भारी दीवार पर बनी है, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। अब देखिए बड़ौदा के जो चित्रकार हैं उनकी विशेषता यहाँ बताई गई है कि बड़ौदा के कथात्मक चित्रकारों का एक महत्वपूर्ण योगदान उनकी उदार अभिरुचि और लोकप्रिय रूपाकारों का कला में संयोजन था। यानी ये खास करके इनकी उदार अभिरुचि रही है और जो लोकप्रिय रूपाकार हैं उनका उन्होंने अपनी कला में संयोजन प्रस्तुत किया है। न्यू मीडिया आर्ट 1990 के दशक से, देखिए जैसा कि आप लोग जानते हैं 1991 में हमारे यहाँ इकोनॉमी में एक रिफॉर्म हुआ है, यानी हमारे यहाँ एलपीजी अप्रोच को अपनाया गया है। एलपीजी का मतलब आप जानते हैं जो लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन की जो अप्रोच है इसको हमारे यहाँ अपनाया गया है। और इसे अपनाने के बाद हमारे यहाँ की न केवल अर्थव्यवस्था में सुधार हुआ है बल्कि नए नए जो उद्योग धंधे हैं उनका भी विकास होना स्टार्ट हो गया है। और इस समय तक आते आते जो मीडिया के चलन है, मीडिया के तमाम जो माध्यम है जैसे वीडियोग्राफी हो, फोटोग्राफी हो, इनका भी चलन स्टार्ट हो गया है। तो ये वो दौर है जिस समय कला तेजी से परिवर्तित हो रही थी। अब लोगों का ध्यान टीवी पर या फिर जो अन्य चलचित्र माध्यम है उन पर जा रहा था। तो इसी वजह से जो पुरानी जो कला की परंपरा थी उसको इससे अच्छी खासी प्रतिद्वंद्विता भी मिल रही थी। तो यहाँ पर वही चीज़ बताई गई है कि कला का वह रूप जो उत्तरोत्तर समकालीन था वह संस्थापन कला थी। संस्थापन का मतलब क्या है, इसको स्थापित किया गया था। इसने चित्र, मूर्तिकला, फोटोग्राफी, वीडियो और यहाँ तक कि टेलीविजन को भी एक साथ संयोजित करने का अवसर प्रदान किया। इसने एक नए गहरे अनुभव की प्राप्ति हुई, यानी इससे एक नए गहरे अनुभव की प्राप्ति हुई जिसने हमारी सभी इंद्रियों को प्रभावित किया। हालांकि यह प्रौद्योगिकी पर निर्भर अधिक थी, यानी ये जो नई जो मीडिया आर्ट है ये प्रौद्योगिकी पर निर्भर थी, चाहे वो कैमरा हो या फिर वीडियोग्राफी हो, वो प्रौद्योगिकी पर निर्भर है। भाई उसकी प्रौद्योगिकी हर किसी को ज्ञात नहीं है, बड़ी बड़ी कंपनियां बना रही हैं, बड़े बड़े साइंटिस्टों ने तैयार किया है, तो प्रौद्योगिकी पर डिपेंड तो है ही है। अधिकांश शुरुआती संस्थापन कलाकार ये बड़े शहरों से आए थे, जैसे मुंबई से नलिनी मलानी और दिल्ली से विवान सुंदरम, इन्होंने स्थापना की है। फोटोग्राफी को जैसा कि मैंने बताया है कि फोटोग्राफी को लंबे समय तक चित्रकला का प्रतिद्वंदी माना जाता था। हालांकि बाद के समय में चित्रकारों ने फोटोग्राफी की परंपरा से भी कुछ कुछ सीखा है। कलाकारों ने एक नई तकनीक विकसित की है जिसे फोटो यथार्थवाद कहा जाता है, जिसका प्रयोग अतुल डोडिया ने रेने ब्लॉक गैलरी न्यूयॉर्क में बापू नामक कलाकृति के निर्माण में किया है। फोटो यथार्थवाद का मतलब क्या है कि फोटो में क्या होता है, फोटो जैसे जो समकालीन दृश्य होता है उसको एकदम कैप्चर कर लेता है, जैसा हूबहू दृश्य होता है उसको कैप्चर कर लेता है। तो इन्होंने भी अपने चित्रों में वैसा ही दिखाने का प्रयास किया कि जो कुछ चल रहा है बिल्कुल उसको हूबहू प्रस्तुत किया जाए, तो उसे फोटो यथार्थवाद कहा गया है। कई युवा कलाकारों ने एक छायाचित्र या टेलीविजन स्क्रीन की तरह चित्र बनाने के लिए तेल या फिर एक्रिलिक यानी कि जो आपके कृत्रिम रंग होते हैं उनका प्रयोग किया है।
टीबी संतोष और शिबू नटसन ने एक और सांप्रदायिक हिंसा पर अपनी प्रतिक्रिया व्यक्त करने के लिए फोटो यथार्थवाद का प्रयोग किया है। वहीं सीबा चाची, रवि अग्रवाल, अतुल भल्ला और अन्य लोगों ने जो हमारे समाज के जो हाशिए पर रहने वाले लोग हैं इनकी तस्वीरें खींची हैं और आर्ट गैलरी में प्रस्तुत की हैं। अब देखिए यहाँ पर कुछ कुछ चित्र हैं जो आपकी किताब में दिए गए हैं, यहाँ पर मैं आपको दिखाते जा रहा हूँ। मध्यकालीन संतों का जीवन वाला चित्र है, तो ये हिंदी भवन का एक भित्तिचित्र है जिसे विनोद बिहारी मुखर्जी के द्वारा 1946-47 के मध्य औपनिवेशिक शासन से भारत के स्वतंत्र होने से कुछ पहले बनाया गया था। और यह भित्ति चित्र जो है फ्रेस्को ब्रूनो पद्धति के द्वारा बनाया गया। फ्रेस्को पद्धति का मतलब क्या होता है? गीले प्लास्टर पर चित्रकारी करने की जो परंपरा होती है उसको फ्रेस्को पद्धति कहा जाता है। मदर टेरेसा का जो चित्र है ये MF Hussain के द्वारा बनाया गया और इसमें मुखविहीन मदर, मुखविहीन का मतलब इनमें मदर टेरेसा का जो मुख है वो दिखाया नहीं गया है। तो मुखविहीन मदर की छवि एक शिशु को हाथों में पकड़े हुए कई बार चित्र में दिखाई देती है, जहाँ हाथों के चित्रण पर अधिक ध्यान दिया गया है, यानी इसमें हाथों के चित्रण पर काफी ज्यादा ध्यान देखने को मिल रहा है। हल्दी ग्राइंडर, तो हल्दी ग्राइंडर का चित्र जो है अमृता शेरगिल ने बनाया था और ये चित्र जो था ये भारतीय महिलाओं को प्रदर्शित कर रहा है। भारत के जो ग्रामीण परिवेश की महिलाएं हैं उनको काम करते हुए इनमें दिखाया गया है। फेरी टेल्स फ्रॉम पूर्वपल्ली, तो यह चित्रकला एक एक्रेलिक सीट पर जल और तैली रंगों का उपयोग करके सन 1986 में KG Subramaniam ने इसको बनाया था और यह शीर्षक शांत निकेतन के स्थानीय क्षेत्र पूर्वपल्ली में उनके घर को उल्लेखित करता है, जहां से उनकी कल्पना विश्वभर में घूमती हुई प्रतीत होती है। वर्लपूल, <clears throat> देखिए ये एक छापा चित्र है। छापा का मतलब किसी छाप से बनाया गया चित्र है। तो यह छापा चित्र भारत के सम्मानित छापा कलाकार कृष्णा रेड्डी द्वारा 1963 में बनाया गया था और यह नीले रंग के विभिन्न तानों से बनाया गया एक आकर्षक संयोजन है। इसमें नीले रंग के विभिन्न जो कलर हैं, एक वर्डी जो कलर है उनका प्रयोग किया गया है। प्रत्येक रंग दूसरे रंग में मिश्रित होता हुआ एक सशक्त जाल का आलेखन निर्मित करता है। इस पद्धति को विस्कोसिटी प्रिंटिंग के रूप में जाना जाता है, जिसमें विभिन्न रंग एक ही धातु मुद्रण प्लेट पर एक साथ प्रयुक्त होते हैं। तो ये जो प्रिंटिंग की जो विधा है इसको विस्कोसिटी प्रिंटिंग कहा जाता है। यानी एक कोई प्लेट है, उस प्लेट पर हमने डिफरेंट डिफरेंट कलर यूज किए हैं और उसकी मदद से हमने कोई चित्र प्रिंटिंग कर रहे हैं, कोई चित्र छाप रहे हैं, इसको जो है इस विधा को विस्कोसिटी प्रिंटिंग कहा जाता है। चिल्ड्रन, देखिए एक ग्राफिक प्रिंट है जिसको कागज पर रंगी एंचिंग की सहायता से सोमनाथ होर ने 1958 में तैयार किया था। होर का मतलब, एंचिंग का मतलब क्या होता है? एंचिंग का मतलब क्या होता है? कोई धातु की प्लेट है तो धातु की प्लेट पर एसिड की सहायता से हमने कोई चित्रकारी वहां पर कोई खाका तैयार किया है और उसकी मदद से हमने उसे पेपर पर छाप दिया है, जिसको जो है इस तकनीक को एचिंग कहा जाता है। इस छापा चित्र में 1943 के जो बंगाल अकाल है उसको दर्शाया गया है। तो बंगाल अकाल का प्रभाव सोमनाथ होर पर काफी ज्यादा पड़ा था।
देवी का चित्र है, यह कागज पर छपा ज्योति भट्ट द्वारा 1917 में बनाया गया एचिंग है। ज्योति भट्ट ने चित्रकला, छापकला और छायांकन का अध्ययन किया और ये अपने गुरु KG Subramaniam से प्रभावित थी। ऑफ बॉल्स, ये भी प्रस्तुत चित्र एचिंग का ही है, जिसे जिंक प्लेट से कागज पर छापा गया है और इसकी रचना जो है अनुपम सूद ने 1982 में की थी। Rural South Indian man women, देखिए ये कागज पर लक्ष्मा गौड़ इनके द्वारा 2017 में बनाई गई पेंटिंग है और इसको भी एचिंग तकनीक से तैयार किया गया है। एक कुशल ड्राफ्ट्समैन और प्रिंट निर्माता लक्ष्मा गौड़ ने भित्ति चित्र और छाप चित्र की शिक्षा MS विश्वविद्यालय बड़ौदा से प्राप्त की थी। ट्रायम्फ ऑफ लेबर, ये काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है एग्जाम में। ट्रायम्फ ऑफ लेबर किसने बनाया था? तो ट्रायम्फ ऑफ लेबर एक स्टैचू है, यह एक विशालकाय कांस्य मूर्ति शिल्प है जिसे देवी प्रसाद राय चौधरी ने बनाया था। इसे चेन्नई के मरीना तट पर 1959 में गणतंत्र दिवस की पूर्व संध्या पर स्थापित किया गया था। इसमें इस शिल्प में चार पुरुष आकृतियों को एक चट्टान को हिलाने का प्रयास करते हुए दिखाया गया है, जो कि राष्ट्र निर्माण में मानवीय श्रम के महत्व को दर्शाता है। संताल फैमिली, ये भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया है कि ये चित्र किसने बनाया है। इसे रामकिंकर बैज ने से तैयार किया, ये मूर्तिकला है। तो संताल फैमिली वाली जो मूर्ति है ये रामकिंकर बैज ने तैयार की है। तो रामकिंकर बैज ने 1937 में इस विशालकाय मूर्तिशिल्प को निर्मित किया था। इसका निर्माण धातु के आर्मेटर और कंक्रीट मिश्रित सीमेंट से किया गया है और भारत के सर्वप्रथम राष्ट्रीय कला विद्यालय शांति निकेतन के कला भवन में इसको रखा गया है। इस शिल्प में एक दृश्य उपस्थित किया गया है जिसमें संथाल पुरुष अपने बच्चों को एक डंडे से जुड़े हुए दोहरी टोकरी में ले जा रहा है और साथ ही बगल में उसकी पत्नी उसके साथ चलते हुए प्रदर्शित किया गया है और दूसरी तरफ एक कुत्ते को दर्शाया गया है। तो ये जो चित्र है संथाल फैमिली वाला, ये चित्र नहीं है, मूर्ति है, इसको राम किंकर बैज के द्वारा बनाया गया है। क्राइज इन अनहर्ड, तो यह कांस्य मूर्ति शिल्प जैसा कि आप देख पा रहे हैं, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, यहाँ पर तीन आकृतियां हैं और तीनों आकृतियां ऊपर की ओर हाथ उठाए हुए हैं। तो यह कांस्य मूर्ति शिल्प अमरनाथ सहगल द्वारा 1958 में बनाया गया। हालांकि कलाकार ने केवल इसमें अमूर्तन का प्रयोग किया है। इसमें तीन आकृतियां छड़ी और छड़ी की भांति और सपाट लयबद्ध समतल दिखाई देती हैं। यद्यप इन्हें एक परिवार के रूप में समझा जा सकता है, इसमें पत्नी, पति और बच्चे के रूप में आसानी से समझ सकते हैं और ये अपनी बाहें ऊपर उठाए हुए सहायता के लिए चीखते हुए दिखाए गए हैं। ऐसा ही मूर्ति प्रदर्शित कर रही है। वनश्री, देखिए ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो वनश्री का जो शिल्पकार है ये मृणालिनी मुखर्जी के द्वारा 1994 में बनाया गया था। मृणालिनी मुखर्जी ने सुतली के रेशों का उपयोग किया और एक ऐसा माध्यम जिसका प्रयोग उन्होंने 1970 के दशक से आरंभ किया था, ये इन्होंने बनाया है। ये बंसरी का यहाँ पर आप देख पा रहे हैं शिल्प है। इन्होंने जटिल तरीका अपनाते हुए उन्होंने जूट के रेशों से गांठ लगाते हुए जटिल आकार को बुना है। इसे बंसरी का नाम दिया गया है। जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, ये मृणालिनी मुखर्जी की यहाँ पर एक रचना है।
तो ये था हमारा आज का वीडियो। I hope आपको आज का वीडियो पसंद आएगा। आप लोग इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो आज के लिए इतना ही। Thanks for watching. जय हिंद।